तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, मूलचंद यहाँ पर अपना बैटल जीत चुका था और चारों तरफ से इसकी जय जयकार हो रही थी। अब आगे बहुत सारे लोग यहाँ पर निराश भी थे कि ये बाहर का बंदा और ये चाइल्ड ऑफ कॉन्टिनेंट इस पद को हासिल कर चुका है। वॉर एम्परर अभी भी Muchen को एक अलग लुक दे रहे थे। इन्हें भी कभी लगा नहीं था कि Muchen ये बैटल जीत जाएगा। अब क्योंकि इनका कद काफ़ी बड़ा था तो ये अपने बात से मुकर नहीं सकते थे। Muchen भी इन्हें इग्नोर मारता है और फ्लेम एम्परर की तरफ देखकर इन्हें ग्रीट करता है। बदले में फ्लेम एम्परर भी एक स्माइल देते हैं और फ्लेम एम्परर के कहने पर Muchen वॉर एम्परर को भी ग्रीट करता है। अब वॉर एम्परर इसे बताते हैं, वैसे तो तुम्हारा बैटल खत्म हो चुका है, पर जब बाकी दोनों बैटल्स खत्म हो जाएंगे तभी तुमको बैप्टिज्म मिल पाएगा। Muchen अब यहाँ पर जाकर ग्रैंडफादर टियानशन से मिलता है और इनकी बातें जू लिंगजी के बारे में होती है। Muchen फिलहाल इनसे बाकी दो बैटल्स के बारे में पूछता है। ये बताते हैं कि जो कंप्लीट अर्थली Sovereign का बैटल है वो एल्डर डोंग जीत चुके हैं, आखिरी बैटल बचा है जो कि लुओली वाला चल रहा है। और ये बताते हैं कि बेसिकली वहाँ पर एक अलग ही मैच चल रहा है। लुओली की टीम में सौ लोग शामिल हो गए हैं और उसकी जो अपोनेंट है लिंग फीजी, उसने भी कई सारे लोगों को अपनी तरफ कर लिया है। और ये बैटल टिपिकल जैसे लड़कियों की फाइट होती है, अपना अपना गुट बना के, वैसा कुछ चल रहा है। अब ये लोग बैटल देख रहे थे और माहौल वहां पर भी काफ़ी इंटेंस हो जाता है। लुओली डिसाइड करती है कि बैटल को ख़त्म करने के लिए लिंग फीजी को जल्दी से हरा देगी। शुरुआत में जो कंपटीशन था लिंग फीजी ज़्यादा डोमिनेट करती क्योंकि ज़्यादा लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर ली थी, पर धीरे धीरे समय के साथ लुओली के पावर को देखकर कई सारे लोग पीछे हट जाते हैं और कई सारे इसके टीम में शामिल हो जाते हैं। और यहाँ पर बाहर बैठे बहुत सारे लोग ये लोग भी बताते हैं कि लिंग फीजी कुछ ज़्यादा ही करती है और बाहर बैठे बहुत सारे लोग लुओली की तरफ काफ़ी अट्रैक्ट होते हैं क्योंकि ये दिखने में काफ़ी कातिल थी और सबको पता था कि वॉर एम्परर ने इस लड़की को होली मेडन के पोस्ट के लिए इनवाइट भी भेजा था। लिंग फीजी को इस बात से जलन भी थी कि वॉर एम्परर इस लड़की को इतना महत्व क्यों दे रहे थे। इन दोनों टीमों का अब यहाँ पर बैटल शुरू हो जाता है। लुओली को अब रहा नहीं जाता है और ये लिंग फीजी को डायरेक्ट चैलेंज कर देती है और लुओली से समझाती भी है कि कभी कभी इंसान गलत चीज से पंगा ले लेता है और बाद में वो इसकी भरपाई भी नहीं कर पाता है। उम्मीद है कि तुम्हें यह समझ में आएगा। पर लिंग फीजी को इससे ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता है और ये भी अपनी ऑरा को रिलीज करती है। लुओली यहाँ पर सीरियस हो चुकी थी और इसके आसपास एक वाइट पावर देखने को मिलता है और इसके पीछे में काफ़ी बड़ी सी बॉडी बन जाती है। ये थी इसकी लुओ गॉड सेलेस्टियल बॉडी। लोग बस एक ही चीज़ बोल रहे थे कि क्या ही सुंदर बॉडी है ये, और बात सही थी। जितनी भी सेलेस्टियल बॉडीज थी उसमें सबसे सुंदर लुओ गॉड सेलेस्टियल बॉडी ही था। और इस समय जब भी Luo god celestial body activate होता था, लुओली की सुंदरता और भी ज़्यादा बढ़ जाती थी। तो लिंग फीजी को और भी ज़्यादा जलन फील होता है और ये भी अपने मून सेलेस्टियल बॉडी को एक्टिवेट करती है जिसका रैंक थर्टी है सेलेस्टियल बॉडी रैंकिंग में। अब दोनों के सेलेस्टियल बॉडी का कन्फ्रंटेशन शुरू हो जाता है। फिजी कोई भी अटैक करती, लुओ ली उसे आराम से डिसॉल्व कर दे रही थी। फिजी को समझ में आता है कि ऐसे काम नहीं चलेगा। अब ये अपने ब्राइट मून के सुपर पावर को यूज करती है और एक टेक्निक यूज करती है, mysterious lady moon blade attack. यह अटैक लुओली की तरफ काफी तेजी से बढ़ता है। लुओली भी अपने सेलेस्टियल बॉडी पर एक सील बनाती है और ये भी एक स्वॉर्ड ऑरा उस आते हुए मून की तरफ बढ़ा देती है। दोनों अटैक यहाँ पर टकराते हैं और चारों तरफ शॉक वेव फैल जाता है। इधर लिंग फिजी ये मानती नहीं है, ये एक के बाद एक अटैक लॉन्च करते जाती है और वही वो स्वॉर्ड ऑरा इसे आराम से ब्लॉक कर देता था। लिंग फिजी को यहाँ पर गुस्सा आता है कि क्या बस तुम डिफेंड कर सकती हो, क्या तुम में दम नहीं है अटैक करने का। लुओली हंस के कहती है, मैं बस अपने सेलेस्टियल बॉडी का पावर चेक कर रही हूँ। उसके बाद ये इसके चेहरे पर एक स्माइल था और ये हैंड सील्स बनाने लगती है। अब जब भी ये पैटर्न मूव करती है तो इसके आसपास एक क्रिस्टल रिवर बनने लगता है और ये रिवर एक तलवार में बदल जाता है। लुओली भी कहती है, तुम कब से मुझे अटैक करने के लिए कह रही थी, तो अब मेरे अटैक को रिसीव करो। अब इसे लिंग फीजी को गुस्सा आता है कि मैं तो कभी का तैयार हूँ। लुओली इधर चिल्लाती है, sovereign super power Luo water transform sword, यानी अपने रिवर को तलवार में बदल देती है और इस अटैक को आगे बढ़ा देती है। अब ये जो अटैक था तलवार तो था, पर इसके आसपास एक रिवर टाइप फ्लो ऑरा को फील किया जा सकता था और इस समय सभी लोग फील करते हैं कि क्यों ये बॉडी इलेवेंथ नंबर पर है सेलेस्टियल बॉडी की रैंकिंग में। लिंग फीजी भी जब इस अटैक को देखती है तो एक कोल्ड ऑरा ये अपने आसपास फील करती है और गुस्से में कहती है, मेरे सेलेस्टियल बॉडी को हराना इतना आसान नहीं है। अब इस बार ये अपने ब्लड एसेंस को यूज करती है और वो जो इसका मून ब्लेड अटैक था उसमें इस अटैक को यानी ब्लड ऑरा को ये मिक्स करती है। हालांकि इससे इसका हालत काफी खराब हो जाता है और शायद ये इसका शायद फाइनल अटैक था। अब एक ब्लडी ऑरा अटैक उस रिवर ऑरा की तरफ पड़ता है। दोनों के अटैक इस बार फिर से टकराते और सभी लोग अवाक होकर देख रहे थे। वो जो ब्लड मून अटैक था धीरे धीरे इस रिवर स्वॉर्ड अटैक के सामने गायब होने लगता है और लुओली का अटैक इसे भेदते हुए लिंग फीजी की तरफ बढ़ जाता है। अब इस आते हुए अटैक को देखकर लिंग फीजी अपने सेलेस्टियल बॉडी से एक डिफेंस ऑरा बनाती है और ये पीछे हटने लगती है। पर ये ऑरा इतनी फियर्स थी कि इसके सेलेस्टियल बॉडी को भेद कर भी आगे बढ़ने लगती है। पर जैसे इसका बॉडी डिसॉल्व होता है यानी सेलेस्टियल बॉडी, लिंग फीजी भी यहाँ पर खून की उल्टी करने लगती है। लिंग फीजी यहाँ पर कह देती है कि मैं हार चुकी हूँ। लुओली अपने अटैक को डिसॉल्व कर देती है और ये कहती है कि लुओली एक न एक दिन मैं तुम्हें हरा के रहूंगी। बाकी लोग यहाँ पर जो भी बचे थे वो भी यहाँ पर अपनी हार मान लेते हैं। तो इस कंपटीशन की विनर लुओली बन जाती है। अब लुओली की नजरें एरिना में बैठे लोगों पर पड़ती है जहां पर इसे Muchen दिखाई देता है और ये जानती थी अगर Muchen यहाँ पर बैठा है तो वो अपना बैटल जीत चुका है। चारों तरफ से लुओली को भी तारीफ सुनने को मिलता है, पर यह काफी शांत थी और इसकी नजरें बस Muchen पर फिक्स थी। कई सारे लोग यहाँ पर Muchen को थोड़ा सा जेलसी की नज़र से देखते हैं कि भाई ये बंदा इतनी सुंदर लड़की भी पा गया और जो खुद में काफ़ी टैलेंटेड और पावरफुल है।
वॉर एम्परर यहाँ पर डिक्लेयर कर देते हैं कि कंप्लीट अर्थली Sovereign के विनर lindong एल्डर है, अपरली अर्थली Sovereign के विनर Muchen है और लोअरली अर्थली Sovereign का विनर लुओली है। तो ऑफिशियल डिक्लेरेशन यहाँ पर आ चुका था। लुओली फ़िलहाल यहाँ पर एकदम क्वीन के जैसी लग रही थी। कपड़े इसने काले रंग के पहने थे और इसका फिगर काफी कर्वी था और चेहरे पर एक जेंटल स्माइल। ये भी फ्लेम एम्परर को यहाँ पर रेस्पेक्ट दिखाती है। इसे मालूम था ये सब उन्हीं की वजह से संभव हुआ, नहीं तो Muchen को यहाँ पर भाग लेने का मौका मिलता ही नहीं। अब यहाँ पर वॉर एम्परर बैप्टिज्म के बारे में बताते हैं और सभी की नजरें यहाँ पर बैप्टिज्म पर फोकस थी। हालांकि इन्हें मिलता नहीं है, पर फिर भी लोग थोड़े एक्साइटेड थे। वॉर एम्परर यहाँ पर फ्लेम एम्परर से कहते हैं कि आपको भी वो बैप्टिज्म का लोकेशन देखना है। फ्लेम एम्परर मना कर देते हैं कि देखो भाई, बैप्टिज्म का जो लोकेशन होता है हर एक कॉन्टिनेंट का सीक्रेट होता है। हालांकि आपने मुझे इनवाइट किया पर फिर भी मैं नहीं जाऊंगा। वॉर एम्परर भी बदले में कहते हैं कि कोई नहीं, और फ्लेम एम्परर इन्हें अपने एंडलेस फायर टेरिटरी के लिए इनविटेशन भी देते हैं। अब यहाँ पर फ्लेम एम्परर Muchen को इससे थोड़ी बातें करते हैं। Muchen फिर से कहता है सब आपकी वजह से संभव हुआ। फ्लेम एम्परर अब यहाँ से निकल जाते हैं, पर जाने से पहले ये कहते हैं मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, एक ना एक दिन तुम हमारे लेवल पर पहुंच जाओगे। Muchen भी यहाँ पर एम्बेरस तो फील करता है, पर इसका भी गोल यही था। और ये भी कहते हैं कभी भी मौका मिले तो एंडलेस फ्लेम टेरिटरी जरूर आना, xaioxaio वगैरह काफी खुश होंगे। अब यहाँ पर वॉर एम्परर एक अलग डोमेन में लेकर Muchen, लुओली और डोंग एंडर को लेकर जाते हैं। यहाँ पर आते ही Muchen एकदम प्योर ऑरा फील करता है, जो कि बाहर के मुकाबले काफी ज्यादा डेंस थी। अब वॉर एम्परर कहते हैं यहाँ पर जाकर तुम इसे एब्जॉर्ब कर सकते हो, बाकी तुम्हारे ऊपर डिपेंड करेगा। Muchen को तो कुछ समझ में नहीं आता है, पर लुओली तुरंत ही पूछती है कि आप ये कह रहे हैं कि बैप्टिज्म का स्ट्रेंथ हम अपने हिसाब से एब्जॉर्ब करेंगे। वेस्ट एम्परर हाँ में सर हिलाते हैं। लुओली तुरंत ही एक लुक देती है कि ये तो सही नहीं है। Muchen को अभी तक कुछ समझ में नहीं आता, पर इतना तो समझ चुका था कि वॉर एम्परर का इरादा सही नहीं लग रहा। अब लुओली जैसे बोलती है, lindong एल्डर को काफी गुस्सा आता है कि तुम वॉर एम्परर से ऐसे कैसे बात कर सकती हो, और ये अपनी ऑरा को रिलीज करता है। पर तभी Muchen सामने आ जाता है और हाथ में इसके एक रून पड़ा था, अगर जिसे ये क्रश कर दे तो यहाँ पर तुरंत ही मार्शल एंसेस्टर आ सकते हैं, यानी उनका क्लोन आ सकता है। पर यहाँ पर वॉर एम्परर शांत थे और ये लुओली से कहते हैं मैं गलत क्या कर रहा हूँ। Muchen को तो रूल्स पता नहीं थे, पर लुओली को पता था और ये कहती कि बैप्टिज्म का स्ट्रेंथ नॉर्मली डिवाइड किया जाता है। अब क्योंकि Lingdong elder completely earthly sovereign है और आप डिवाइड नहीं करेंगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑरा एब्जॉर्ब कर सकते हैं और हमारा पावर लेवल कम है तो हम उनसे कम्पीट भी नहीं कर पाएंगे। और Muchen का भी अंदाजा सही था, इस केस में lindong एल्डर यहाँ पर साठ परसेंट ऑरा एब्जॉर्ब कर लेंगे तो बचा चालीस परसेंट या उससे कम, जिसमें Muchen और लुओली को बांटना पड़ेगा। अब Muchen को भी पूरा माजरा समझ में आ जाता है, पर वॉर एम्परर कहते देखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर फ्लेम एम्परर भी होते तो वो भी कुछ नहीं कर सकते थे, क्योंकि हर एक कॉन्टिनेंट का अपना रूल होता है, ऐसा कोई फिक्स रूल नहीं है। वॉर एम्परर यहाँ पर लंबा चौड़ा ज्ञान देते हैं। Muchen भी यहाँ पर कुछ विचार करता है और इनकी बात मान जाता है। लुओली को तो कुछ समझ में नहीं आता है, पर वॉर एम्परर समझ जाते हैं कि ये लड़का फिर से कुछ करने वाला है क्या। और Muchen कहता है अगर आपकी आज्ञा हो तो हम शुरू कर सकते हैं।
वॉर एम्परर जाने से पहले lindong एल्डर को एक लुक देते हैं। lindong एल्डर भी हाँ में सर हिला देते हैं। इशारा यही था कि इनको बिल्कुल भी दया मत दिखाना और जितना ज़्यादा से ज़्यादा बैप्टिज्म पावर एब्जॉर्ब कर सकते हो कर लेना, ताकि Muchen को कम फायदा मिले। अब इन लोगों के पास तीस मिनट था अपना एरिया डिवाइड करने का, उसके बाद ये बैप्टिज्म पावर को एब्जॉर्ब कर सकते। Muchen यहाँ पर आगे बढ़ता है और एक जगह है यानी अपना एरिया अपने ऑरा के हिसाब से घेर लेता है। लुओली भी सेम करती है और lindong एल्डर भी सेम करते हैं। शुरुआत में कोई किसी से क्लैश नहीं करता है, तो lindong एल्डर ने पचास परसेंट जो बैप्टिज्म का ऑरा था उसे घेर लिया था, पर lindong एल्डर इतने पे मानते नहीं है और ये Muchen और लुओली को भी यहाँ पर अपने ऑरा से सप्रेस करके उनका भी रीजन हथियाने को देखने लगते हैं और पलक झपकते साठ परसेंट एरिया इन्होंने कवर कर लिया था, पर अभी भी ये मानते नहीं है और मन ही मन कहते हैं ये बच्चे मेरे सामने अपने ऑरा से ये सत्तर परसेंट एरिया कब्जा लेते हैं। Muchen और लोली इन दोनों का चेहरा बन जाता है, यानी तीस परसेंट एरिया, यानी इनको बस पंद्रह पंद्रह परसेंट बैप्टिज्म पावर मिल पाएगा। lindong एल्डर यहाँ पर काफी खुश था कि मैं अगर सत्तर परसेंट ऑरा एब्जॉर्ब करूंगा तो शायद मैं हेवनली Sovereign के आसपास या हेवनली Sovereign में भी एंटर कर सकता हूँ। Muchen को यहाँ पर गुस्सा आता है, ये अपने हैंड साइंस मूव करता है और दो मूचेन्स यहाँ पर प्रकट हो जाते हैं और lindong एल्डर जो थे वो अभी भी अपना ऑरा को फैलाने को देख रहे थे। Muchen अब इनके माध्यम से उसे ब्लॉक करने लगता है। फिर भी इस बैटल में हालांकि वो सत्तर से अस्सी पर नहीं जा पाते, पर सत्तर परसेंट एरिया अभी भी कवर करके थे। फिलहाल माहौल स्टेबल हो जाता है। लुओली भी थोड़ा रिलैक्स फील करती है और लुओली लेकिन कहती है कि तीस परसेंट में हम दोनों का नहीं हो पाएगा और ये Muchen से कहती है कि तीस परसेंट जो ऑरा है तुम ही अब्जॉर्ब कर लो, पर Muchen को ये फील करके यानी सुन करके अच्छा लगता नहीं और उसके दिमाग में एक ख्याल आता है। वॉर एम्परर यहाँ पर थोड़ी दूर में खड़े थे और इन्हें लगता है कि Muchen गिव अप कर दिया और lindong एल्डर काफी खुश थे। बैप्टिज्म अब शुरू होने ही वाला था। Muchen यहाँ पर एक तलवार निकालता है जिसमें से एक अलग ही लाइट बाहर निकल रही थी और ये ऑरा एक हेवनली Sovereign का ऑरा के बराबर थी और इस ऑरा से Muchen तुरंत ही lindong एल्डर पर अटैक कर देता है। lindong एल्डर चाहे कितना भी कोशिश करते हैं इस ऑरा को सप्रेस नहीं कर पाते और इन्हें पीछे हटना पड़ता है। इनका जो भी स्पिरिचुअल एनर्जी का डिफेंस था Muchen उसे तोड़ देता है और lindong एल्डर हालांकि इसे ब्लॉक तो कर देते हैं लंबा समय लेकर, पर इनके पास अब जो एरिया था बस इनके पास तीस परसेंट बच जाता है और ये गाली देते हैं, पर देखिए भी अब ये कुछ कर नहीं सकते थे क्योंकि तीस मिनट पूरा हो चुका था। तो जितना एरिया जिसको मिल गया अब उसको उतने में ही संतुष्ट रहना पड़ेगा। और Muchen इन्हें एक विकेट स्माइल देता है। तो Muchen और लोली के पास अब सत्तर परसेंट एरिया आ चुका था और वही lindong एल्डर के पास बस तीस परसेंट। वॉर एम्परर जब देखते हैं इन्हें इतना तो समझ में आ जाता है कि शायद ये हेवनली एम्परर की तलवार है। वॉर एम्परर को यहाँ पर गुस्सा तो आता है, पर अब ये कर भी क्या सकते थे। बैप्टिज्म इसकी लाइट जो थी Muchen, लोली और डोंग एल्डर पर चमकने लगती है। Muchen इतना होशियार था कि इसने जानबूझ करके जब तीस मिनट करीब आ जाता है तभी जाकर ये एम्परर स्वॉर्ड को यूज करता है ताकि बाद में डोंग एल्डर को मौका ही ना मिले। इधर Muchen क्या देखता है कि लुओली बस तीस परसेंट एरिया को ही कवर करती, चालीस परसेंट हिस्सा ये Muchen को दे देती है।
Muchen चाह कर भी इसे कुछ कर नहीं पाता। अब ये प्योर स्पिरिचुअल एनर्जी मानो माँ के दूध के समान हो और धीरे धीरे इनका ऑरा स्ट्रेंथ वगैरह बढ़ना शुरू हो जाता है। और जैसे जैसे ऑरा बढ़ती है, Muchen के बॉडी में जो ड्रैगन रोर था और फिनिक्स का पावर वो भी यहाँ पर गूंजने लगता है। Muchen ने इन्हें लंबे समय से देखा नहीं था। इस समय रियल स्पिरिट जो जो थे ड्रैगन और फिनिक्स के, ये भी काफी तेजी से इस ऑरा को एब्जॉर्ब करने लगते हैं और इनका भी पावर अर्थली Sovereign के पास जाने लगता है। अब यहाँ पर भी ये जो स्पेस था, यहाँ पर समय काफी धीरे चलता था, तो अंदर में अगर एक साल बीतेगा तो बाहर में शायद कुछ महीने बीतेंगे। समय बीतते जाता है और Muchen यहाँ पर एक डीपर स्टेट ऑफ कल्टीवेशन में जा चुका था और धीरे धीरे ये पावर को इकट्ठा कर रहा था ताकि ये जल्दी से अपरली अर्थली Sovereign में ब्रेक थ्रू कर पाए। फिलहाल यहाँ पर बाहर में चाइल्ड ऑफ कॉन्टिनेंट को खत्म हुए एक महीने से बीत चुके थे और सबको पता चल चुका था कि चाइल्ड ऑफ कॉन्टिनेंट को किसने जीता है। तीनों लोगों के नाम चर्चे में थे, पर ज़्यादा चर्चे में Muchen और लुओली के नाम थे, खास करके Muchen, क्योंकि इसका कोई स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड भी नहीं था, फिर भी इस लेवल पर पहुंच गया और इसका रिलेशन फ्लेम एम्परर और मार्शल एंसेस्टर से है, ये और भी ज़्यादा तहलका मचाने वाला था। लुओली के भी चर्चे थे कि वो लड़की काफ़ी सुंदर है और उसने लुओ सेलेस्टियल गॉड बॉडी को कल्टीवेट कर लिया है और शायद ये लड़की भी फ्यूचर में हेवनली Sovereign लेवल पर जा सकती है। और यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है, ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में एक शहर को दिखाया जाता है जहां पर एक एल्डर सफ़ेद कपड़े पहन के बैठे हुए थे, हाथों में इनके एक डंडा था और एक लाल chinese, अगर आपने देखे होंगे वीडियोस तो बॉटल रहता है वाइन के समान, कुछ इन्होंने पकड़ा था जिसे हम गॉड भी कहते हैं। ये एल्डर भी यहाँ पर एक स्क्रीन की तरफ देख रहे थे और यहाँ पर ये वही बैटल देख रहे थे जो Muchen लुओली वगैरह ने किया था और इनकी नज़र पड़ती है लुओली पर। ये काफ़ी प्रभावित होते हैं कि ये तो अच्छी कैंडिडेट है, ये शायद हमारी सक्सेसर बन सकती है। सीन फिर से शिफ्ट होता है और ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड के मिरियाड आइसलैंड कॉन्टिनेंट को दिखाया जाता है। ये वाला जो कॉन्टिनेंट था यानी मिरियाड कॉन्टिनेंट, ये काफ़ी बड़ा था बाकी कॉन्टिनेंट के मुकाबले और इसके एक आइलैंड पर काफ़ी बांस के पेड़ थे जहां पर स्पिरिचुअल एनर्जी डेंस मात्रा में थी और ये बाम्बू भी अपने आप आप में एक रेयर ट्रेजर थे। तो ये जो आइलैंड था इसे पांच भागों में बांटा गया था और पांच एंशिएंट क्लैन इसके मालिक थे। उनमें से एक था बुदूर एंशिएंट क्लैन और इस तरफ एक पावरफुल लाइट काफी तेजी से बढ़ती है। यहाँ पर एक फिगर प्रकट होता है, स्टोन टावर के अंदर ये बंदा जाता है जहां पर एक एल्डर कल्टीवेट कर रहे थे। ये बंदा इन्हें ग्रीट करता है पर एल्डर अभी भी अपनी आंखें नहीं खोलते, हालांकि फिर भी बोलते हैं कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि मुझे डिस्टर्ब मत करना। अब ये बंदा जो इन्हें ग्रीट कर रहा था ये तुरंत ही कहता है कि लॉर्ड, वो जो धोखेबाज है जो हमारे वांटेड लिस्ट में है क्लैन के, वो मुझे मिल चुका है। अब एल्डर तुरंत ही अपनी आंखें खोल देते हैं और पूछते हैं क्या वो वही है जिसके बारे में हमें फर्स्ट एल्डर ने कहा था। ये बंदा कहता है शायद हाँ ये वही है और ये एक अपने स्पिरिचुअल एनर्जी से एक स्क्रीन बनाता है और यहाँ पर एक फाइट दिखाता है और फाइट ये हो रहा था Muchen और लिंग जांजी के बीच का। और यहाँ पर Muchen अपने क्रिस्टल पगोड़ा को भी यूज करता है। ये एल्डर भी हैरान थे कि अरे इस बंदे के पास तो होली पगोड़ा है।
क्योंकि होली पगोड़ा बुदुर क्लैन में भी काफ़ी रेयर माना जाता है, बहुत कम ही लोग इसे कल्टीवेट कर पाते हैं। और ये कहते हैं मतलब इस बंदे के पास हमारा ब्लड लाइन है और शायद ये वही है जिसके बारे में फर्स्ट एल्डर ने कहा था। ये जो एल्डर थे अब बुदुर एंसेंट क्लैन में एक होली सन था, उसको ये लोग सपोर्ट करते थे ताकि वो बंदा क्लैन का अगला लीडर बने। तो Muchen शायद उनके लिए बड़ा खतरा बन सकता है। और ये तुरंत ही ये जो बंदा आया था उसे कहते हैं कि ड्रैगन एलिफेंट प्रोटेक्टर को वहां पर भेज दो। अब ये बंदा एलिफेंट प्रोटेक्टर को लेकर इस एल्डर के पास आता है और एलिफेंट प्रोटेक्टर कहते हैं कि एल्डर गु, मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ। अब ये जो एल्डर गु थे इनके चेहरे पर एक स्माइल था और एलिफेंट प्रोटेक्टर को ये बोलते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन लॉन्ग जियांग, तुम तो कंप्लीटली अर्थली Sovereign में पहुंच चुके हो। तो एलिफेंट प्रोटेक्टर का नाम लॉन्ग जियांग है। अब लॉन्ग जियांग बताते हैं नहीं अभी भी मैं नहीं पहुंचा हूँ, मेरा पावर लेवल अभी half step complete earthly sovereign है। एल्डर को हंस के कहते हैं लेकिन तुम्हारे टैलेंट के हिसाब से तुम जल्दी उसमें एंटर कर जाओगे। फिर ये कहते हैं मेरे पास एक टास्क है, जाओ और इस लोली अर्थली Sovereign को पकड़ के लाओ। अब एल्डर को इस बंदे को दिखाते हैं कि देखो ये है वो बंदा और ये था अपना Muchen. लॉन्ग जियांग कहते हैं ये तो एक लोली अर्थली Sovereign है, मैं क्यों जाऊं इसके लिए। अब ये सुनकर एल्डर को कहते हैं तुम समझे नहीं, ये बंदा नॉर्मल नहीं है, ये लोली अर्थली Sovereign होने के बावजूद चाइल्ड ऑफ कॉन्टिनेंट बैटल में अपरली अर्थली Sovereign से लड़ा और वो कंपटीशन जीत भी गया, और मेरे हिसाब से इसे अपरली अर्थली Sovereign भी नहीं हरा सकते हैं, इसलिए मैंने तुम्हें बोला। लॉन्ग जियांग जब ये सुनते हैं तो ये खुद तारीफ करते हैं कि तो ये बंदा सच में काफ़ी अमेजिंग है। हालांकि लॉन्ग जियांग बुदूर क्लैन के थे पर ये टैलेंट को काफ़ी अप्रिशिएट करते थे। फिर भी अब ये पूछते हैं कि एल्डर को ये बंदा है कौन और आप क्यों बोल रहे हैं इसे कैप्चर करने के लिए। ये सुनकर के एल्डर को हंसते हैं और बताते हैं कि फर्स्ट एल्डर ने इसके बारे में बताया था कि हमारे वांटेड लिस्ट में। लॉन्ग जियांग जैसे सुनते इनको पूरी कहानी पता थी कि फर्स्ट एल्डर किसे पकड़ने के लिए बोलते हैं। इन्हें गुस्सा आता है और ये अपनी फियर्स ऑरा रिलीज करते हैं। अब इस ऑरा को देखकर एल्डर गु भी इन पर अटैक कर देते हैं और लॉन्ग जियांग भी इन पर अटैक, दोनों के अटैक एक दूसरे से टकराते हैं। अब इस कोलिजन की वजह से लॉन्ग जियांग आधा कदम पीछे हटते हैं, वहीं एल्डर गु इनकी बॉडी बस हिल जाती है। हालांकि एल्डर गु इनसे पावरफुल थे पर लॉन्ग जियांग का जो टैलेंट था, खास करके इनका जो वो टेक्निक ड्रैगन एलिफेंट आर्ट, इसकी वजह से इनकी फिजिकल बॉडी काफ़ी स्ट्रांग थी। अगर एल्डर को इन्हें मारना भी चाहे तो वो भी अधमरे तो हो ही जाएंगे। और लॉन्ग जियांग गुस्से में कहते हैं कि इस लड़के को परपिरेटर कहना भी मत, यानी धोखेबाज, ये मेरी यंग मिस्ट्रेस का बेटा है और आप ने कहा, कहा कैसे ऐसे। अब ये सुनकर के एल्डर गु कहते हैं कि मानता हूँ कि ये किंग यांजिंग का बेटा है और वो तुम्हारी मिस्ट्रेस है, पर ये कुछ भी हो ये परपिरेटर ही रहेगा। लॉन्ग जियांग कहते हैं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं नहीं जा रहा। एल्डर गु कहते हैं मुझे यहाँ पर रहना पड़ेगा क्योंकि तुम देख सकते हो कि ये जो बांस के पेड़ हैं वो बड़े हो रहे हैं और यहाँ पर स्पिरिचुअल एनर्जी काफ़ी डेंस रहती, तो तुम ही को जाना पड़ेगा और अगर मैं ये रिपोर्ट कर दूंगा तो तुम्हें मालूम है कि क्या होगा, और तुम नहीं जाओगे तो फर्स्ट एल्डर किसी और को भेजेंगे। लॉन्ग जियांग भी सोचते हैं और फिर तैयार हो जाते हैं कि कोई और जाएगा तो क्या पता इस Muchen को खतरा हो जाए। अब एल्डर गु कहते हैं उम्मीद है लॉन्ग जियांग तुम निराश नहीं लौटोगे। लॉन्ग जियांग फिर भी कहते हैं कि एल्डर गु, एल्डर गु का पूरा नाम लॉन्ग किंगो था, कि ज़्यादा रूथलेस होने की कोशिश मत करो, लगता है तुम भूल गए कि मिस्ट्रेस यानजिंग का पावर क्या है। तुम्हें भी मालूम है कि Muchen को कुछ होगा तो तुम भी नहीं बचोगे। एल्डर गो भी एकदम शांत हो जाता है, फिर भी ये कहता है मुझे नहीं लगता कि वो क्लैन में कुछ कर पाएंगी। अब यहाँ से लॉन्ग जियांग निकल जाते हैं। इनके जाने के बाद एल्डर गो कहता है वेट करो, जैसे हमारे होली सन बुदुर एंसेंट क्लैन के अगले क्लैन लीडर बनेंगे फिर मैं तुम्हें और तुम्हारे मिस्ट्रेस को बताता हूँ। लॉन्ग जियांग यहाँ से वापस लौटने के बाद एक ब्लैक टावर में जाते हैं। इस टावर में एक ब्लैक प्रिजन भी था और यहाँ पर एक पावरफुल एरे बना हुआ था, जैसे किसी को मानो सील किया गया हो। यहाँ पर एक लेडी थी जिसे सील किया गया था और ये लेडी अभी भी क्रॉस लेग्ड बैठी हुई थी। दिखने में ये लेडी काफ़ी इंटेलेक्चुअल दिखाई दे रही थी और Muchen यहाँ पर होता तो इन्हें पहचान जाता। ये थी उसकी बड़ी बहन लिंगजी। लॉन्गजियांग इस लेडी को देखकर एक स्माइल देता क्योंकि लॉन्गजियांग को लगता था इस लेडी के पास इसकी मिस्ट्रेस यानजिंग के जैसा ही पावर है। लिंगजी भी इन्हें देखती है और ब्रदर लॉन्गजियांग कह के बुलाती है। लॉन्गजियांग इसे कहते हैं कि देखो लिंगजिंग, तुम्हें यहाँ तो आना ही नहीं चाहिए था, तुम्हें मालूम है कि ये बुदुर एंसेंट क्लैन का एरिया है, फिर भी तुम यहाँ पर आई और ये बात तीन साल पहले की है, मतलब तीन साल से लिंगजी यहाँ पर कैप्चर्ड है। ये सुनकर के लिंगजी स्माइल देती है और बताती है कि मैं यहाँ पर इसलिए आई क्योंकि आंटी जिंग यहाँ पर पहले थी। और लिंगजी भी पूछती है कि लॉन्गजियांग आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं। लॉन्गजियांग बताता है कि हमारे पास उस बच्चे का न्यूज़ है। लिंगजी जिसकी आंखें एकदम कई सालों से इमोशनलेस थी, अब इसमें मानो कुछ आंसू आते हैं और ये काफ़ी खुश होती है कि Muchen फाइनली तुम्हारा न्यूज़ तो मिला। इधर सीन शिफ्ट होता है और Muchen को दिखाया जाता है। Muchen की ऑरा पहले से काफ़ी बढ़ चुकी थी और इसके आसपास फ्लक्चुएशंस भी हो रहे थे। दोबारा से यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है और लुओ गॉड सिटी को दिखाया जाता है। अब यहाँ पर एक हॉल में लुओली बैठी हुई थी। लुओली का पावर वैसे तो ये अपरली अर्थली सॉवरिन में नहीं पहुंच पाई थी, फिर भी ये अर्थली सॉवरिन के लो लेवल के पीक पर पहुंच चुकी थी और अगर इसकी फाइट लिंग जांजी वगैरह से हो तो ये उन्हें हरा सकती है। इसके बगल में ग्रैंडफादर टियानशन और अंकल टियानलोंग भी बैठे हुए थे और इनके सामने एक मिडिल एज्ड मैन आ चुका था और लुओली इनसे कहती है कि एल्डर देखिए Muchen अभी यहाँ पर नहीं है, आप उसे कहीं और ढूंढ लो। कुछ दिन पहले ये बंदा Muchen को ढूंढते हुए आया था पर Muchen अभी भी बैप्टिज्म रिसीव कर रहा था और लुओली इस बारे में इसे बताती नहीं है। अब ये बंदा जो था ये कहता है अगर मैं यहाँ पर हूँ तो उसे आना पड़ेगा। लुओली भी पूछती है कि आप यहाँ पर Muchen को क्यों ढूंढ रहे हो। अब ये मिडिल एज मैन कहता है उसे एक जगह लेकर जाना है। लुओली को इस बंदे पर शक होता है और ये कहती है आपके पास इतनी औकात नहीं है कि आप उसे लेकर जा पाओ, क्योंकि इसे मालूम था कि Muchen का स्ट्रेंथ अब पहले से काफी बढ़ने वाला है। ये सुनकर के मिडिल एज मैन भी हंस के कहते हैं तो फिर मैं भी ट्राई करना चाहूंगा, उम्मीद है कि वो बच्चा मुझे निराश नहीं करेगा। और ये मन ही मन कहता है अगर वो मुझे निराश किया तो मास्टर का मतलब क्या रह गया उसे इतने सालों तक प्रोटेक्ट करने का। समय बीतता है और वही Muchen अपने कल्टीवेशन से अब जाग रहा था। इसका फिजिकल पावर भी पहले से काफी बढ़ चुका था। पावर लेवल इसका बढ़ते बढ़ते लोली अर्थली सॉवरिन के पीक पर पहुंच जाता है, पर ये यहाँ पर भी नहीं रुकता, ये बढ़ते बढ़ते अपरली अर्थली सॉवरिन पर एंटर कर जाता है और Muchen को यहाँ पर तीन साल लग जाते हैं बैप्टिज्म को कवर करने में। बाहर में शायद ये दो तीन महीने बीते होंगे।
Muchen अब काफ़ी एक्साइटेड था कि बस कंप्लीटली अर्थली Sovereign, उसके बाद ये हेवनली Sovereign में एंटर कर सकता है। अब ये लुओली की तरफ देखता है जहाँ पर वो थी नहीं, तो ये समझ जाता है कि लुओली वापस जा चुकी है और लुओली यहाँ पर अपने स्पिरिचुअल ऑरा से इसे मैसेज भेज चुकी थी कि Muchen तुम्हारा कोई वेट कर रहा है और मुझे पता नहीं कि ये बंदा सही है या गलत, तो थोड़ा सावधान रहना। और इसका इशारा ये भी था कि शायद ये बंदा बुदुर एंसेंट क्लैन से आया है। Muchen जब ये सुनता है तो काफ़ी खुश भी था और गुस्सा भी कि बुदुर एंसेंट क्लैन, तो फाइनली ये लोग आ ही गए। Muchen यहाँ से अब अचानक से गायब हो जाता है। तो स्टोरी यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।